अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो आपने वर्डप्रेस का नाम जरूर सुना होगा बट वर्डप्रेस एक वेब पॉप्लिसिंग सॉफ्ट्वेर है जिससे आप एक वेबसाइट और ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं यह 2003 में रिलीज होने के बाद वर्डप्रेस वन अफ पॉप्लर वेब पॉप्लिसिंग प्लैटफॉम बन गया है और अब 32% वेबसाइट वर्डप्रेस वेब पॉप्लिसिंग सॉफ्ट्वेर का यूज कर रही है कई सारे पॉप्लर ब्लॉग और वेबसाइट वर्डप्रेस सॉफ्ट्वेर का यूज कर रही है जस्ट एक वेब ब्रावजर का यूज करके आप वर्डप्रेस से एक फुल फीचर्ड वेबसाइट कर सकते हैं और इसके लिए किसी कोडिंग की जूरुत नहीं है In fact, अगर आपने MS Word का यूज किया है तो यहाँ पर भी आपको same options देखने को मिल जाएंगे वेबसाइट बनाने के लिए आपको एक hosting service लेने पड़ेगी जहाँ पर आपको वर्डप्रेस पर इंस्टॉल्ड मिलेगा यह hosting company आपकी website को 24 x 7 hours monitor और maintain भी करती है ताकि आप अपने content पर focus कर सकें और अपनी audience तक reach कर सकें और आप wordpress.org site पर जाकर wordpress software को download करके इसे अपने web server पर install कर सकते हैं कुछ reasons हैं जिनकी वजह से wordpress website build करने के लिए एक great choice है सबसे पहले wordpress एक open source license के under release हुआ है which means आप wordpress को free download करके कहीं भी use कर सकते हैं और साथ ही wordpress community के member इसे update करके improve करते रहते हैं second wordpress learn और use करना बहुत ही आसान है अपनी website में एक छोटा सा change करने के लिए आपको किसी web designer की जरूत नहीं पड़ती है अब बिना coating सीखे यह change खुद से कर सकते हैं third wordpress completely customizable है यहां पर हजारों themes available हैं जिससे आप entire site का look change कर सकते हैं और plugin का use करके online store, photo gallery और mailing list जैसे कई सारे features add कर सकते हैं next अगर आप कोई problem phase करते हैं या कोई customize feature add करना है तो यहां पर आपको easily support मिल जाता है और साथ ही आप किसी को hire भी कर सकते हैं official wordpress forum में आपको कई सारे questions के answer भी मिल जाएंगे wordpress के events organize करता रहता है जहां पर आप other wordpress users से मिलकर बातचीत कर सकते हैं और finally आप content को completely control कर सकते हैं आप other platform से data import कर सकते हैं like blogger और tumbler और साथ ही wordpress से data export भी कर सकते हैं so अगर आप एक easy tool search कर रहे हैं जिससे कि आप एक blog और website बिल्ड कर सकें बिना किसी coding के और completely flexible तो wordpress एक best choice हो सकता है